हेलो मेरे प्यारे छात्रों, आज आप सभी को 2024 का सामाजिक विज्ञान का एक प्रकार का वायरल पेपर आप सभी को कराने वाले हैं। इसमें आप सभी को मानचित्र से संबंधित जो सवाल पूछे जाते हैं, आपको मानचित्र पे एकदम डिटेल में भर के और सरल भाषा में समझाने वाले हैं। तो आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, आप पूरे वीडियो को एक बार देख लीजिए। आप बोर्ड के एग्ज़ाम में आसानी से सत्तर नंबर के पेपर में पैंसठ नंबर आप आसानी से ला सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए आपका सात मार्च का, ठीक है, कल आप लोगों का सात मार्च को पेपर है। आज रात को इस पेपर का संपूर्ण हल देख लेते हैं, तो आप बोर्ड के एग्ज़ाम में आसानी से अच्छे नंबरों से पास हो जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए 2024 का सामाजिक विज्ञान का पेपर है और पेपर का सेट आप सभी को कराने वाले हैं एफ बी। फ्रेंड्स आप सभी के लिए एक सूचना अपने तरफ से बता देते हैं कि आप लोगों के सपोर्ट की वजह से 10 के सब्सक्राइबर मेरा होने वाला है। तो फ्रेंड्स आप लोग अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर कर दें, जिससे शीघ्र ही मेरा 10 के सब्सक्राइबर आप लोगों के सपोर्ट की वजह से हो जाए। ये छोटी सी एक सूचना थी आप सबों के सभी के लिए। अब देखिए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए आपको जब इस प्रकार से पेपर मिलेगा तो पेपर के बगल में यहाँ लिखा रहता है कि आपका टोटल ये जो पूर्णांक रहता है सत्तर नंबर का रहता है। आपको जो इसमें समय मिलेगा तीन घंटा और पंद्रह मिनट का संपूर्ण समय मिलता है। इसके सामान्य निर्देश जो दिए रहते हैं आपको बता देते हैं कि सामान्य निर्देश में क्या लिखा रहता है। देखिए पहला सामान्य निर्देश जो रहेगा आपका कि पंद्रह मिनट जो रहेगा स्टार्टिंग के प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए आपको समय मिलता है। अगला निर्देश, सभी प्रश्न आपको करना अनिवार्य है। यह प्रश्न दो खंडों में बटा रहेगा, अ और ब दो खंडों में विभाजित होगा। खंड अ जो होता है इसमें 20 अंक के 20 बहुविकल्पी प्रश्न होंगे, जिसका उत्तर आप सभी को ओ एम आर सीट पर देना रहता है। ठीक है, अब देखिए जब एक बार ओ एम आर सीट पर आप उत्तर दे देते हैं तो ओ एम आर सीट पर देने के बाद उसको किसी प्रकार का कट, इरेजर या वाइटनर का प्रयोग कदापि नहीं करना रहता है। देखिए खंड ब जो होता है इसके निर्देश को पढ़ना आपके लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, बहुत ज़्यादा अनिवार्य है खंड ब को पढ़ना। देखिए खंड ब में क्या दिया है कि इसमें दो प्रकार के प्रश्न रहेंगे, वर्णनात्मक फर्स्ट और वर्णनात्मक सेकंड रहता है। और इसमें मानचित्र से संबंधित दो प्रश्न, प्रश्न संख्या उनतीस का उनतीस ख होता है। ठीक है, तो आपको मानचित्र वाले जो सवाल होते हैं आपको मानचित्र पे भर के दिखाएंगे, तो आप टेंशन मत लीजिएगा दम। यहाँ पे देखिए आपका अगला है कि प्रत्येक प्रश्न के लिए निर्धारित अंक उसके सम्मुख अंकित किए गए हैं। दिए गए मानचित्रों को प्रश्न पत्र से फाड़कर उन पर उत्तर अंकित कीजिए। मानचित्रों को उत्तर पुस्तिका में मजबूती के साथ अवश्य संलग्न करें। आपको बोर्ड के द्वारा मानचित्र जो मिलेगा उस पर आपको भरना रहेगा।
अगला निर्देश, दृष्टिबाधित जो परीक्षार्थी होते हैं, यानी जिसको स्पष्ट रूप से नहीं दिखाई देता है, उनको मानचित्र कार्य के स्थान पर उसे सिर्फ लिखने वाला प्रश्न करना रहता है, ठीक है। तो ये चीज़ आप जानते रहिए, ये कुछ इसके सामान्य निर्देश थे। अब यहाँ से प्रारंभ होता है खंड अ, जिसमें सभी आपके इम्पोर्टेंट सवाल ही आप लोगों को कराने वाले हैं। देखिए अगला प्रश्न यहाँ पे आपका है, फ्रांस की क्रांति कब प्रारंभ हुई थी? तो देखिए आपका जो ऑप्शन दिया है, ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपका बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, सत्रह सौ नवासी, ठीक है। तो सत्रह सौ नवासी यहाँ पे क्या होगा, आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। तो फ्रांस की क्रांति आप सीधे याद रखिए सत्रह सौ नवासी में हुआ था, मतलब प्रारंभ हुआ था। दूसरा देखिए, नेपोलियन संबंध था, यानी नेपोलियन का संबंध किस किस देश से था, फ्रांस से, जर्मनी से या इटली से, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे देखिए नेपोलियन को जो संबंध था आपका फ्रांस देश से था। इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपका कि जालियांवाला बाग की घटना कब हुई थी। ये आपके मानचित्र में भी सवाल देता है और यहाँ पे भी पूछ लिया गया है कि जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था। ये हुआ था तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके साथ में याद रखिएगा कि उन्नीस सौ उन्नीस में ही क्या आया था, रोलेट एक्ट आया था। इसे भी साथ में याद रखिएगा, रोलेट एक्ट जो आया था आपको कब आया था, तो उन्नीस सौ उन्नीस में। जालियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ था तो कहाँ पे हुआ था, तो साथ में इसे भी याद रखिएगा अमृतसर में। कहाँ पे, अमृतसर। और अमृतसर पड़ता कहाँ पे आपका, तो पंजाब में। तो इतने प्रश्नों को आप साथ में याद रखिएगा। साथ में जरूर याद रखिएगा कि जालियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ था तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस याद रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, वंदे मातरम गीत के लेखक कौन है? देखिए वंदे मातरम जो है गीत के लेखक जो है बंकिम चंद्र चटर्जी जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। वंदे मातरम गीत के लेखक बंकिम चंद्र चटर्जी साहब हैं। अगला देख लीजिए पांचवा नंबर का, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ की स्थापना कब हुई थी? तो अंतर्राष्ट्रीय जो मुद्रा कोष है यानी कि आईएमएफ की जो स्थापना हुआ था उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी में हुआ था। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, भारत में कितने संघ राज्य क्षेत्र हैं? आप सभी को ये प्रश्न कई बार बता चुके हैं कि भारत में टोटल इस समय वर्तमान समय में केंद्र शासित प्रदेश की संख्या आठ है, जबकि राज्यों की संख्या पूछेगा तो राज्य इस समय वर्तमान में अट्ठाईस राज्य हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए आप, संघीय शासन प्रणाली में शक्तियों का विभाजन होता है। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि संघीय शासन प्रणाली में शक्तियों का विभाजन पूछा है, तो यहाँ पे देखिए संघीय शासन प्रणाली जो होता है उसमें शक्तियों का जो विभाजन होता है, केंद्र और राज्य इन दोनों के बीच में आपका क्या होता है, शक्तियों का विभाजन किया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, केंद्र एवं राज्य के मध्य में शक्तियों का विभाजन किया जाता है।
अगला प्रश्न देखिए, वियना की संधि कब हुई थी? आपको ये बताना है कि जो वियना की संधि है कब हुई थी? तो वियना की संधि 1815 ईस्वी में हुआ था। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला देखिए, भारत में पंचायती राज की स्थापना कब हुई थी? तो इसको जरूर आप याद रखिएगा कि भारत में जो पंचायती राज है, ठीक है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ बानवे ईस्वी। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन आप याद रखिएगा कि भारत में पंचायती राज की स्थापना उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में हुआ था। अगला देखिए, निम्नलिखित में से क्या भारतीय लोकतंत्र के सम्मुख चुनौतियां हैं? तो देखिए, जो भारतीय लोकतंत्र है उसके सामने जो चुनौतियां हैं, जैसे क्षेत्रीय असंतुलन हो गया, सामाजिक तनाव व हिंसा रहेगा, दल बदल का दल बदल है, ये भारतीय लोकतंत्र के सम्मुख समस्याएं हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए, लौह अयस्क किस प्रकार का संसाधन है? आपको बताना है कि जो लौह अयस्क है आपका, ये किस प्रकार के संसाधन के अंतर्गत आता है। जैसे नवीकरणीय योग्य होता है, प्रवाह है, जैव है, अनवीकरण योग्य है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही है। देखिए, आपको यहाँ दो शब्द का मतलब बता देते हैं। नवीकरणीय का मतलब होता है जिसे आप नया नया बना सकते हैं। जैसे लोहा एक बार समाप्त हो जाएगा तो क्या लोहा को दोबारा बना सकते हैं? नहीं बना सकते। इसका मतलब लोहा जो होगा आपका नवीकरणीय योग्य संसाधन के अंतर्गत नहीं आएगा। देखिए, अनवीकरणीय योग्य का मतलब होता है कि जिसका उपयोग एक बार हो जाने के बाद दोबारा नहीं बना सकते हैं, उसे अनवीकरणीय योग्य कहते हैं। और नवीकरणीय योग्य का मतलब होता है जिससे आप बार बार बना सकते हैं, तो नवीकरणीय योग्य के अंतर्गत आता है। समझ में आ गया होगा। नवीकरणीय का मतलब एक बार और समझ लीजिए। नवीकरणीय का मतलब होता है कि ऐसे पदार्थ जिसका उपयोग करने के बाद फिर उसको दोबारा आप बना सकते हैं, नवीकरणीय योग्य संसाधन के अंतर्गत आता है। जैसे आप देख सकते हैं सौर ऊर्जा हुआ, पवन ऊर्जा हुआ, ये असीमित भंडार होते हैं। जबकि अनवीकरणीय योग्य के अंतर्गत लौह अयस्क आ गया, पेट्रोल आ जाएगा, डीजल आ जाएगा, कोयला आ जाएगा, ये अनवीकरणीय योग्य संसाधन के अंतर्गत आ जाएंगे। तो दोनों का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। देखिए, बारह नंबर के प्रश्न को ध्यान दीजिएगा। निम्नलिखित में से किस राज्य में काली मृदा पाई जाती है? तो ये सबसे ज़्यादा सिंपल सा सवाल है और सबसे ज़्यादा बोर्ड के एग्जाम में पाया पूछता है, और ये मानचित्र वाले क्वेश्चन में भी ये सवाल पूछा जाता है कि काली मृदा किस राज्य में पाया जाता है। तो याद रखिएगा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के साथ में आप एक राज्य का नाम याद रखिएगा गुजरात। गुजरात में भी आपकी काली मृदा पाई जाती है। तो आपको दोनों ऑप्शन में से चाहे महाराष्ट्र या गुजरात, इन दोनों में से कोई एक आपको ऑप्शन में मिलेगा। और ये आपके मानचित्र वाले जो सवाल है तो उसमें भी एक क्वेश्चन आपका पूछा जाता है, ठीक है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी एक फलीदार फसल है? आपको फलीदार फसल बताना है कि इसमें से कौन सी फलीदार फसल है। तो ये इसका सही जवाब हो जाएगा ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, दालें, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए चौदह नंबर का, मोनोजाइट रेत में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पाया जाता है? यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे क्या दिया आपका मोनोजाइट रेत। तो मोनोजाइट जो रेत होता है इसमें कौन सा खनिज पाया जाता है? तो इसमें पाया जाता है थोरियम। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द दो या अधिक देशों व्यापार को दर्शाता है? इस प्रश्न का सीधा सीधा मतलब होता है कि दो देशों के बीच में जो व्यापार होता है उस व्यापार को क्या कहते हैं? जब दो देशों के बीच में व्यापार किया जाता है तो उसे कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। देखिए व्यापार का मतलब होता है कि अपने देश से दूसरे देश में किसी वस्तु को भेजना या किसी दूसरे देश से अपने देश में किसी वस्तु को मंगाना, यह अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहलाता है, ठीक है। अगला देखिए सोलह नंबर का, सामान्यतः किसी देश का विकास किस आधार पर निर्धारित किया जा सकता है? यानी कि सामान्यतः किसी देश का जो विकास होता है किस आधार पर निर्धारित किया जा सकता है? तो ये होता है आपका प्रति व्यक्ति आय। तो देखिए यहाँ पे आपका जो निर्धारण होता है प्रति व्यक्ति आय के आधार पर, औसत साक्षरता दर को भी देखा जाता है और लोगों की स्वास्थ्य स्थिति को भी देखा जाता है। इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए सत्रह नंबर का, निम्नलिखित पड़ोसी देशों में से मानव विकास के लिहाज से किस देश की स्थिति भारत से बेहतर है? तो ये है आपका इस समय श्रीलंका का, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा आपका श्रीलंका, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए अट्ठारह नंबर का, सार्वजनिक और निजी क्षेत्र के विभाजन का आधार क्या माना गया है? ये माना गया है उद्यमों का स्वामित्व। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे, स्वयं सहायता समूहों से बचत और ऋण संबंधित अधिकतर निर्णय लिए जाते हैं। तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? ये होगा सदस्यों द्वारा। स्वयं सहायता समूहों से बचत और ऋण संबंधित अधिकार का निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? तो जो उसमें सदस्य होते हैं सदस्यों के द्वारा लिया जाता है। इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न ध्यान दीजिए, एक वस्तु का अधिकांशतः प्राकृतिक प्रक्रिया से उत्पादन किस क्षेत्र की गतिविधि है? यहाँ पे देखिए एक वस्तु का अधिकांशतः, यहाँ पे शब्द ध्यान दीजिएगा प्राकृतिक प्रक्रिया से उत्पादन ना, यहाँ पे क्या है प्राकृतिक, और जब प्राकृतिक में देखेंगे तो आपका कृषि आ जाएगा, ठीक है। और कृषि किसमें आता है? प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए आप बोर्ड के एग्जाम देने जा रहे हैं तो प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र और तृतीय क्षेत्र को जरूर पढ़ के बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। ये प्रश्न हंड्रेड परसेंटेज आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाला है।
देखिए यहाँ पे आप प्रारंभ होता है खंड ब। खंड ब में है आपका वर्णात्मक फर्स्ट, उत्तर लगभग कितना शब्दों में देना, 80 शब्दों में, और जो वर्णात्मक जो एक है ये चार चार नंबर का प्रश्न रहता है। अब देखिए इस प्रश्नों को केवल आपको बता देते, इन प्रश्नों को आप एक बार पढ़ के जरूर बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं। आपको जो मानचित्र वाले सवाल रहेंगे ना, आपको मानचित्र भर के दिखाएंगे। आप ये इंपॉर्टेंट सवाल को एक बार सिर्फ बता देते हैं कि कौन कौन सा इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको देखिए आप इन प्रश्नों को एक बार जरूर देख के बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। देखिए 21 नंबर का, इस ऑटोमान बिस्मार्क को जर्मनी के एकीकरण, देखिए आपको जर्मनी का एकीकरण और इटली का एकीकरण, इस प्रश्न को जरूर पढ़ना है। जनक क्यों कहा जाता है, दो कारण लिखिए, आपका 4 नंबर का प्रश्न है। अथवा में देखिए इस प्रकार से जब भी अथवा लिखा रहेगा तो दो प्रश्न है, एक प्रश्न ये, एक प्रश्न ये, इसमें से केवल आपको एक ही प्रश्न करना रहेगा। एक प्रश्न करेंगे तो आपको 4 नंबर मिलेगा। जैसे देखिए अगला प्रश्न क्या है, कॉर्न लॉ के निरस्त होने के बाद ब्रिटेन की खाद्य समस्या का हल किस प्रकार हुआ, स्पष्ट कीजिए। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न देख लीजिए आप, भारत में जाति प्रथा का राजनीतिक एवं समाज पर क्या प्रभाव पड़ा। अथवा में है आपका लोकतांत्रिक शासन एक उत्तरदायी शासन होता है, उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। ये जितने भी प्रश्न बता रहे हैं आप इन प्रश्नों को जरूर पढ़ के जाइएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, प्रौद्योगिकी और आर्थिक विकास के कारण संसाधनों का अधिक उपयोग कैसे हुआ है, यह अथवा में देख लीजिए। भारतीय कृषि पर वैश्वीकरण के प्रभाव पर टिप्पणी लिखिए, टोटल 4 नंबर का। अगला प्रश्न देख लीजिए आप, विकास मापने का यूएनडीपी का मापदंड किन पहलुओं में विश्व बैंक के मापदंड से अलग होता है, या अथवा देखिए तृतीय क्षेत्र अन्य क्षेत्रों को से कैसे भिन्न है, उत्सव उदाहरण स्पष्ट कीजिए। तो आपको बार बार बता रहे हैं, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र, इन क्षेत्रों को जरूर पढ़ के आप जाइएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए वर्णात्मक सेकंड, जिसमें 150 शब्दों में आंसर देना रहेगा। प्रत्येक प्रश्न छः छः नंबर का आपका रहने वाला है। देखिए यहाँ पे जर्मन एकीकरण की प्रक्रिया के बारे में संक्षिप्त में आपको लिखना रहता है। इसके अलावा अथवा में दिया है कि भारत में स्वतंत्र संघर्ष में गांधी जी की योगदान का मूल्यांकन आपको करना है। ये 6 नंबर का प्रश्न है, तो ये दोनों प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न को आप कर सकते हैं। अगला देखिए, संघवाद की किन्हीं 4 विशेषताओं का वर्णन कीजिए, या अथवा में लोकतंत्र की किन्हीं 2 प्रमुख चुनौतियों का वर्णन कीजिए। तो जितने भी प्रश्न आप सभी को बता रहे हैं ये एक प्रकार का एकदम वायरल प्रश्न समझिएगा फ्रेंड्स। आपको 7 मार्च के, ठीक है, पेपर में 100% ये सभी सवाल आपको देखने के लिए मिलेगा। देखिए अगला प्रश्न देख लीजिए यहाँ पे, भारत में वन्य जीव संरक्षण के उपाय सुझाइए, यानी कि भारत में वन्य जीव संरक्षण के क्या उपाय है।
ठीक है, अगला प्रश्न है, क्या भारत में सौर ऊर्जा का भविष्य उज्जवल है? व्याख्या कीजिए। सौर ऊर्जा के बारे में आप सभी लोग लिख सकते हैं अच्छे से। अगला देखिए, मनरेगा 2005 के उद्देश्यों की व्याख्या कीजिए। तो मनरेगा के बारे में आप पढ़ लीजिए एक बार, जब एक बार पढ़े रहेंगे तब आसानी से इसका अपने शब्दों में आंसर लिख सकते हैं। उन तीन तरीकों की व्याख्या कीजिए जिनके द्वारा उपभोक्ता का बाजार में शोषण किया जाता है। ये देखिए छः छः नंबर का। तो जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न थे आप सभी को बताएं, इन सभी प्रश्नों को आप ज़रूर एक बार देख के जाइएगा। अब देखिए यहाँ से प्रारंभ होता है मानचित्र के प्रश्न, और मानचित्र से संबंधित आपके बोर्ड के एग्जाम में दस नंबर के प्रश्न आते हैं। ये सभी प्रश्न आपको यहाँ पे कराने वाले हैं। उनतीस का क देखिए, निम्नलिखित स्थानों को भारत के दिए गए रेखा मानचित्र पृष्ठ पर इस चिन्ह द्वारा आपको दिखाना है। तो देखिए यहाँ पे पांच प्रश्न पूछा जाएगा, आपको पांच प्रश्न पांच नंबर का रहेगा। देखिए पहला है कि वह स्थान जहाँ पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव पारित किया गया था। तो पूर्ण स्वराज की मांग कब प्रस्ताव पारित किया गया था और कहाँ पे किया गया था? तो ये किया गया था लाहौर में। कहाँ पे? लाहौर में। और लाहौर कहाँ पे है? तो पाकिस्तान में है। तब देखिए मानचित्र पे आप भरेंगे कैसे इसे, बहुत सिंपल होता है, बस आपको जैसे बता रहे हैं एक बार बस देख लीजिए। देखिए ये आपके सामने मानचित्र है। मानचित्र में देखिए ये पड़ता है आपका पूरा पाकिस्तान, पाकिस्तान के बगल में यहाँ पड़ता है आपका लाहौर, और लाहौर को देखिए ऐसे दिखाएंगे और इसको कैसे देखेंगे आंसर लिखेंगे। देखिए कौन सा है, उनतीस का क का फर्स्ट है, यहाँ पे लिखिएगा उनतीस क का फर्स्ट, क का फर्स्ट लिख दीजिए और यहाँ पे लिख दीजिए लाहौर। जैसे बता रहे हैं इसी तरह लिखिएगा। ये पहले का आंसर हो गया आपका। अगला देख लीजिए आप प्रश्न, वह स्थान जहां किसी घटना के कारण महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन स्थगित कर दिया था। तो आप सभी को पता है कि यूपी में जो आपका चौरी चौरा कांड हुआ था, जो गोरखपुर में पड़ता है, तो उस कांड के बाद आपका महात्मा गांधी जी ने असहयोग आंदोलन का क्या कर दिया था, स्थगित कर दिया था। तो वह स्थान जहां किसी घटना के कारण महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन स्थगित किया था, तो वो कौन सी घटना थी? चौरी चौरा, चौरी चौरा। और चौरी चौरा जो हत्याकांड हुआ था उसी के बाद आपको महात्मा गांधी जी ने असहयोग आंदोलन स्थगित कर दिया था। यहाँ पे देखिए दो प्रश्न एक्स्ट्रा बता दे रहे हैं आपको। असहयोग आंदोलन 1920 में प्रारंभ किया गया था। चौरी चौरा का जो हत्याकांड हुआ तो 1922 में हुआ था। तो इन सभी प्रश्नों को आप याद रखिएगा, आपको सीधे बहुविकल्पी में प्रश्न देखने के लिए मिल जाता है। और साथ में याद रखिएगा चौरी चौरा है कहाँ पे, तो आपका है उत्तर प्रदेश में। अब देखिए इसको मानचित्र पे भरना है तो कैसे भरेंगे, तो ये है आपके सामने मानचित्र। मानचित्र में देखिए ये वाला भाग जो है आपका उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश में आप कहीं भी मान लीजिए यहाँ पे दिखा दीजिए इस तरह डॉट चिन्ह द्वारा, और इसको ऐसे खींचिएगा और लिखिएगा उनतीस क, क का कौन सा है, सेकेंड वाला है, और यहाँ पे लिख दीजिएगा चौरी चौरा। सिर्फ इतना ही लिखना है, चौरी चौरा हो गया। यानी चौरी चौरा हत्याकांड जब हुआ था, घटना घटी थी, उसी के बाद असहयोग आंदोलन को स्थगित किया गया था।
अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे, वह स्थान जहाँ 1920 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। देखिए 1920 में दो कांग्रेस अधिवेशन हुआ था। आप सभी को इस प्रश्न का जो कंसेप्ट है सभी यहीं पे क्लियर कर लीजिए। थोड़ा सा वीडियो लॉन्ग होगा लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा आप देख लीजिए। देखिए सितंबर 1920 में कहेगा कि कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ पे हुआ था, तो ये याद रखिए कलकत्ता में, कलकत्ता। और कलकत्ता कहाँ पड़ता है? पश्चिम बंगाल में। इसके अलावा कहेगा दिसंबर, दिसंबर 1920 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, तो कहाँ पे हुआ था? तो इसको याद रखिएगा नागपुर। और नागपुर कहाँ पड़ता है? तो ये पड़ता है महाराष्ट्र में। साथ में एक प्रश्न आप याद रखिएगा, आपसे कहता है कि उन्नीस सौ सत्ताईस, उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, तो ये हुआ था आपका मद्रास में, इसे याद रखिएगा मद्रास। और ये मद्रास पड़ता कहाँ पे? तो चेन्नई में, और चेन्नई पड़ता है आपका तमिलनाडु में, ठीक है। अब देखिए एक क्वेश्चन और पूछता है इसी संबंधित उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था आपका लाहौर में। कहाँ पे? लाहौर। ये, ये प्रश्न आपके बार बार रिपीट होता है, आप इन प्रश्नों को एक जगह सिर्फ लिख लीजिए, आप मानचित्र पे आसानी से भर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो पूछा है सिर्फ वह स्थान जहाँ 1920 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, तो 1920 में दो जगह, एक कलकत्ता हुआ था, नागपुर, तो इन दोनों में से कोई भी आप स्थान भर सकते थे। लेकिन जब आपको महीना दे देगा, जैसे सितंबर कह देगा यहाँ पे तो आपका कलकत्ता होगा, दिसंबर महीना कहेगा तो नागपुर। तो इस तरह प्रश्न पूछता है आपसे, जो प्रश्न पूछता है वही प्रश्न आपको यहाँ पे बता दिए हैं। अब देखिए मानचित्र पे आप कैसे भरेंगे, तो चलिए आपको ये भर देते हैं कलकत्ता वाला कि सितंबर 1920 में। ये आपके सामने मानचित्र है। मानचित्र में इस भाग को देखिएगा, ये बांग्लादेश है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा कि बांग्लादेश है तो बांग्लादेश के बगल में यहाँ पे आपको पड़ता है पश्चिम बंगाल, और पश्चिम बंगाल में आपको पड़ता है कलकत्ता। यहाँ पे खींचिएगा और लिखिएगा उनतीस क, तो कौन सा है, तीसरा नंबर है, और यहाँ पे क्या लिखेंगे, लिखेंगे कलकत्ता, कलकत्ता, ठीक है। इस प्रकार से भर लेंगे। अब देखिए अगला प्रश्न, वह स्थान जहां सूती मिल श्रमिकों ने सत्याग्रह किया था, तो सूती मिल श्रमिकों ने कहाँ पे सत्याग्रह किया था? तो ये किया था सूती मिल श्रमिकों ने, देखिए यहाँ पे अहमदाबाद, अहमदाबाद, ठीक है। और अहमदाबाद पड़ता कहाँ पे? तो ये पड़ता है गुजरात में। देखिए आप कैसे मानचित्र में भरेंगे, तो ये है आपके सामने मानचित्र। मानचित्र में देखिए ये पड़ता है आपका गुजरात, और गुजरात में यहाँ पड़ता है आपका अहमदाबाद। इसको खींचिएगा और लिखिएगा उनतीस क का फोर्थ नंबर है, और यहाँ पे लिख दीजिए अहमदाबाद, दाबाद, ठीक है। इस प्रकार से भर लेंगे। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, एक प्रश्न यहाँ पे आपको और बता देते हैं। आपसे पूछता है प्रश्न कि वह स्थान जहाँ नील की खेती, नील की खेती के लिए किसानों ने सत्याग्रह किया था, तो ये किया था आपका चंपारण, चंपारण बिहार में। यानी कि आप याद रखिएगा कि जब वह स्थान पूछे जहां नील की खेती के लिए किसानों ने अपना क्या किया था कि आंदोलन या सत्याग्रह किया था, तो ये किया था चंपारण में। जबकि सूती मिल श्रमिकों के पूछेगा तो अहमदाबाद कीजिएगा। तो इन दोनों प्रश्नों को साथ में ही आप पढ़ लीजिए। अब देखिए अगला क्या है कि वह स्थान जहां सर्वप्रथम नमक का नमक बनाया गया था, तो ये नमक जो बनाया गया था आपका कहाँ बनाया गया था? डांडी। और डांडी कहाँ पे पड़ता है आपका? तो गुजरात में पड़ता है। अब देखिए आप मानचित्र में कैसे भरेंगे, तो ये आपके सामने मानचित्र है। मानचित्र देखिए आपका गुजरात है, गुजरात में यही आपका पड़ता है, इसी के अगल बगल डांडी यहीं पे पड़ता है आपका। यहाँ पे अगल बगल कहीं दिखा सकते हैं, ये मान लीजिए डांडी है और यहाँ से खींचिएगा, देखिएगा उनतीस का फाइव नंबर है और यहाँ पे लिख दीजिएगा डांडी, डांडी। तो इस प्रकार से साफ सुथरा प्रश्न भरिएगा। तो इस प्रकार से जब भरेंगे तो इस पर टोटल आपको कितने नंबर मिलेगा, तो पाँच नंबर मिलने वाला है। इसके साथ में आपको देखिए एक काम और करना पड़ता है कि जितने प्रश्नों के आंसर आप लिखेंगे, जो आपकी उत्तर पुस्तिका रहेगा उस उत्तर पुस्तिका पे भी इन्हीं सभी आंसरों को बस लिख देंगे ना। देखिए कैसे लिखेंगे आपको एक बार बताएं फिर बता देते हैं आपको, ठीक है, जिससे आपसे गलती ना हो। आप क्या करेंगे, इस प्रश्न के जैसे प्रश्नोत्तर संख्या डालिएगा इस उत्तर पुस्तिका पे आप प्रश्नोत्तर संख्या उनतीस का क क हो गया, यहाँ पहला नंबर डालिएगा। देखिए क्या है आपका पहला नंबर, जैसे पहले का उत्तर लाहौर है ना, तो पहले का उत्तर यहाँ क्या डालेंगे, लाहौर, लाहौर। और दूसरा का आंसर लिखना रहेगा तो देखिए दूसरे प्रश्न का आंसर कितना आया आपका, आया है चौरी चौरा ना, तो यहाँ पे लिखिएगा चौरी चौरा, चौरी चौरा चौरा। तो इसी प्रकार से जितने भी प्रश्न रहेंगे आप सभी प्रश्नों को उत्तर पुस्तिका पे भी लिख लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला प्रश्न प्रारंभ होता है, जहां से आपका उनतीस ख स्टार्ट होता है, यहाँ से भी आपके पाँच नंबर के प्रश्न, पाँच नंबर का रहता है प्रश्न। यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न आपका क्या है, भारत के किसी एक परमाणु ऊर्जा केंद्र का नाम एस एस चिन्ह द्वारा दिखाना है। देखिए भारत के एक परमाणु ऊर्जा केंद्र का नाम जो है आपका क्या है, तारापुर, तारापुर। और ये तारापुर कहाँ पड़ता है, तो महाराष्ट्र में पड़ता है। इसके अलावा आप सभी को बता देते हैं कलपक्कम, कलपक्कम यह भी आपका परमाणु ऊर्जा केंद्र है। एक बता देते हैं नरौरा, नरौरा, इसमें से कोई भी आपको याद होगा। देखिए आप ये महाराष्ट्र में पड़ता है, ये तमिलनाडु में, ये आपका उत्तर प्रदेश में पड़ता है, ठीक है। तो आप इनमें से तीनों में से कोई भी भर सकते हैं जो आपको उस समय याद हो। तो चलिए आपको तारापुर भर के बताते हैं। तो देखिए आपको इस प्रकार से एक नया मानचित्र ले लीजिए और देखिए यहाँ पे महाराष्ट्र कहाँ पे है, तो ये है आपका महाराष्ट्र, इसमें ट्रिपल एस बनाना है, तो इस प्रकार बना के इसको खींच के यहाँ पे लिखिएगा उनतीस ख, कौन से नंबर का ये है? फर्स्ट नंबर का है, और यहाँ पे लिखिएगा तारापुर। तो ये है आपका एक परमाणु ऊर्जा केंद्र, ठीक है। अब देखिए अगला देखिए, इस राज्य का एक गन्ना उत्पादक राज्य, तो आप सभी को पता है गन्ना उत्पादक राज्य में सर्वप्रथम कौन है आपका? तो आपका उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश। अब देखिए उत्तर प्रदेश को तो आप सभी को पता है कैसे इस चिन्ह के द्वारा दिखाना है। तो इस देखिए ये है आपका मानचित्र, ये है आपका उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में इस चिन्ह के द्वारा ऐसे दिखाना है। इसको खींचिएगा, लिखिएगा उनतीस ख सेकेंड नंबर है, और यहाँ पे लिख दीजिए उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिए, सलाल बांध चिन्ह द्वारा राज्य के नाम के साथ आपको दिखाना है। तो आप देखिए सलाल बांध कहाँ पे पड़ता है, और यहाँ पे देखिए राज्य के नाम भी आपको लिखना है। देखिए ये आपका पड़ता है जम्मू कश्मीर में, कहाँ पे? जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर में। अब देखिए मानचित्र पे इसको आप दिखाइए, जम्मू कश्मीर में कैसे दिखाएंगे? देखिए ये मानचित्र है, मानचित्र में देखेंगे तो ये वाला भाग क्या है? जम्मू कश्मीर, और किस चिन्ह के द्वारा दिखाना है ये भी आपके लिए जानना जरूरी है। तो ये आपका वर्ग के आकार का है, तो यहाँ पे आप जम्मू कश्मीर में एक वर्ग बना लीजिएगा इसी के आसपास, और यहाँ पे लिखिएगा उनतीस ख, ये कौन सा नंबर है? तीसरा नंबर है ना, तो तीसरा नंबर डालिएगा और लिखिएगा यहाँ पे सलाल बांध लिख दीजिए। क्या लिखेंगे? सलाल बांध। यह है आपका सलाल बांध, कहाँ पे? जम्मू कश्मीर में। अगला प्रश्न देखिए, दक्षिण भारत की एक नदी चिन्ह द्वारा, तो दक्षिण भारत की एक नदी क्या है? आप कावेरी नदी याद रखिए, कावेरी नदी ये दक्षिण भारत में आपका पाया जाता है। तो देखिए अब ये कावेरी नदी कहाँ किस राज्य से होके जाती है? तो ये जाती है तमिलनाडु से। और देखिए किस चिन्ह के द्वारा दिखाना है, तो इस प्रकार से चिन्ह भी बनाना है। तो ये आपका मानचित्र, मानचित्र में ये है तमिलनाडु, इस प्रकार से बनाते हुए ऐसे आप चिन्ह दिखा दीजिएगा, और यहाँ पे लिखिएगा उनतीस ख, कौन से नंबर का है? ये है आपका चौथे नंबर का, और यहाँ पे लगा लिख दीजिएगा कावेरी नदी, कावेरी नदी। तो इस प्रकार से मानचित्र को यहाँ पे भी भर लेंगे। अब देखिए एक प्रश्न आपका है, राजस्थान का राजधानी इस चिन्ह के द्वारा दिखाना है कि राजस्थान की राजधानी कहाँ पे है। तो राजस्थान की राजधानी क्या है? तो आप सभी को पता होगा कि राजस्थान की राजधानी जयपुर है, जयपुर। अब देखिए मानचित्र पर कैसे आप दिखाएंगे जयपुर को, तो ये आपके सामने देखिए मानचित्र है, और मानचित्र में देखिए राजस्थान है कहाँ पे, तो ये पड़ता है आपका राजस्थान, और जयपुर दिखाना है तो देखिए ये आप के किस चिन्ह के द्वारा दिखाना, चिन्ह भी देखिए आप, ये है ना गोला बना के ऐसे है, ये है आपका, इसको लिख सकते हैं बाहर उनतीस ख का फाइव नंबर और यहाँ पे लिख दीजिएगा जयपुर, जयपुर। तो इस प्रकार से पूरे मानचित्र को भरेंगे जैसे बताएं तो आपको पूरा नंबर इस पे मिलता है, ठीक है, एक नंबर भी आपका कटने वाला नहीं है। और जैसे यहाँ पे आंसर बताएं, आपको कॉपी बताए थे उत्तर पुस्तिका पे कैसे लिखना है, तो उस तरह से आप इन इस प्रश्न को भी उत्तर पुस्तिका पे जैसे समझाएं इसी तरह उत्तर पुस्तिका पे इस प्रश्न को भी लिख दीजिएगा, ठीक है। तो ये था आपका सबसे इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन थे आपको कराए हैं, इन सभी प्रश्नों को आप प्रैक्टिस कर लीजिए। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें। साथ में एक सूचना और आप सभी को दे देते हैं कि देखिए यूपी बोर्ड के द्वारा जो मॉडल पेपर जारी किया गया है, ठीक है, इस मॉडल पेपर के जो बहुविकल्पीय या लॉन्ग क्वेश्चन है उन क्वेश्चनों को आप एक बार ज़रूर देख के बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। आपके कल के पेपर में मॉडल पेपर से मैक्सिमम क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा, ठीक है।